आइए दोस्तों, आज हम आपको Long Kurti Cutting और स्टिचिंग दोनों बताएंगे। जिसके लिए देखिए मैंने ये थोड़ा ड्राइंग करा है, ये किसी ने हमारे पास में भेजा है तो उसके हिसाब से जैसे भी जितना मेरे समझ में आया है तो मैंने ये कर लिया है। बाकी इसकी लंबाई उन्होंने साइज़ वगैरह सब कुछ भेजा है, साइज़ हमारे पास है सारा। जैसे कि साइज़ उन्होंने भेजा है पचास इंच तो लंबाई है और चवालीस इंच चेस्ट और इकतालीस इंच वेस्ट है। तो उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। वो साइज़ जो है वो मेरे मोबाइल के अंदर है, मैं निकाल लूँगा। तो ये मैंने इस तरीके से देखिए ड्राइंग करा है। तो ये इतनी चोली लगेगी। अगर आप चोली लगाना चाहते हैं, अगर नहीं लगाना चाहते हैं तो चोली भी नहीं लगाएं तो ऐसे भी लग जाएगा। ये जो मैंने ये जो निशान मार रखे हैं ना, यहाँ पे लास्टिक लगेगी। और ये गले जैसे भी गला यहाँ तक आएगा, ऊपर यहाँ से डोरी लगेगी बांधने वाली, थोड़ी सी करीब दो सूत चौड़ी। तो वो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। ये गला जो है बैक का ये डेढ़ इंच है। बाकी ये गला जो है बी गला जो है ये साइज़ के हिसाब से करीब दस इंच के करीब होगा। ये गला जो हम हमें दिख रहा है उसमें वो दस इंच के करीब है। हम अपने हिसाब से बनाएंगे। बाकी इसको किस तरीके से कटिंग करेंगे और किस तरीके से बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप हम बताएंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखें। और ये देखिए अब इसको मैं इस तरीके से अपने सामने रख लेता हूँ। ये तो कपड़ा मेरे पास में यही है। इसकी बाजू जो लंबी है तो बाजू में मैं थोड़ा सा कम बड़ करूँगा, बाकी साइज़ और लंबाई सेम रखूँगा। ये बड़ी अरज का कपड़ा है। बड़ी अरज मतलब ये देखिए ये है आपका छप्पन इंच, छप्पन इंच इसका अर्ज है। और ये कपड़ा है आपका, क्योंकि मेरे पास में इतना ही पीस ये पड़ा था तो ये इस ही कपड़े में ये अच्छा लगेगा, तो मैंने इसलिए सोचा कि लाओ थोड़ी बाजू की लंबाई कम कर दूंगा। ये देखिए ये है आपका एक पैंसठ, तो एक पैंसठ के करीब कपड़ा है। और आपको अगर ये ड्रेस बनानी है तो इसके लिए आपको कपड़ा लेना पड़ेगा ढाई मीटर। तो देखिए इसको इस तरीके से हम सबसे पहले इसमें हम लगाएंगे चोली। तो हम सबसे पहले इसकी देखिए चोली काटेंगे इस तरीके से, ये डबल में कर लेंगे ऐसे करके। ये देखिए इस तरीके से ये डबल में कर लेंगे। और ये मेरा मोबाइल है, मैं इसमें निकाल लेता हूँ जो साइज़ उन्होंने भेजा है। ये देखिए साइज़ इसमें ये है, ये देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको। ये साइज़ है इसका पचास लंबाई है, चेस्ट चवालीस पैंतालीस है, वेस्ट इकतालीस है और हिप बावन इंच है। स्लिप इसकी सोलह इंच है, साढ़े सोलह इंच। तो इसको भी मैं अपने सामने रख लेता हूँ। तो देखिए इसको हम इस तरीके से, ये उसकी फ़ोटो देखने के बाद में हमने थोड़ा सा उसको ड्राइंग करा था ताकि हमारे समझ में आए, तो हमने इसलिए कर लिया था।
ये देखिए, ये कुर्तियाँ जो होती हैं जिस हिसाब से ये बना हुई है, ये थोड़ी लूज होती हैं। तो इसका जो आर्मोल लेंथ मैं काटूंगा इस साइज़ के हिसाब से वो आठ, आप इससे ज़्यादा भी काट सकते हैं, आठ से साढ़े आठ इंच भी काट सकते हैं। तो मैं आठ इंच काट रहा हूँ इसको। और इसकी जो चोली की लंबाई है इस साइज़ में कम से कम इसकी लंबाई जो चोली की होगी वो सत्रह इंच तैयार होगी। तो हम इसकी साढ़े सोलह इंच तैयार कर रहे हैं, इसके लिए ये साढ़े सत्रह इंच काटेंगे, क्योंकि साइज़ हैवी है तो उसके हिसाब से आपको चोली की लंबाई भी बढ़ जाती है। तो इस हिसाब से आप बड़ी काटें, वो जब आप नाप लेंगे प्रॉपर चोली का तो उस हिसाब से आप रख लेंगे। ये देखिए चवालीस, और इसमें चार इंच की लूजिंग डालूंगा मैं, आप लूजिंग अपने हिसाब से डाल सकते हैं। चवालीस और चार अड़तालीस, अड़तालीस का चौथा हिस्सा होता है बारह इंच, बारह चौक अड़तालीस। और कमर है इसकी इकतालीस इंच, इकतालीस में मैं तीन इंच की लूजिंग दूंगा तो चवालीस इंच कमर हो जाएगी, चवालीस का चौथा हिस्सा हो जाएगा ग्यारह इंच। ये देखिए इस तरीके से। और ये सेफ हट्टी से मैं इसको इस तरीके से देखिए ये काट लूँगा। और इसमें इस उन्होंने जो है ना इसका शोल्डर नहीं लिख के दिया है मुझे, तो शोल्डर मैं इसका काटूंगा सोलह इंच। ये साइज़ के हिसाब से छोटा ही होगा, मगर सोलह इंच मैं काट लेता हूँ। बाकी आप अपने हिसाब से जब लेंगे नाप तो उसमें आप रख लेंगे। ये देखिए इसको हल्का सा आधा इंच इस तरीके से डाउन करूँगा और ये गुलाई कर दूँगा देखिए। और यही इसका, क्योंकि बैक का गला इसका बिल्कुल भी छोटा है, जैसे दो ढाई इंच का होता है तो भी बड़ा होता है, ये तो डेढ़ इंच का ही है। तो इसको कम से कम दो इंच आप बैक को हटाएंगे इस तरीके से, एक्स्ट्रा करके रखेंगे यहाँ से जो ये फ्रंट का है इससे दो इंच के करीब इस तरीके से, क्योंकि बैक फंसे नहीं जाए तो कॉलर वाले के जैसे कॉलर वाले की कटिंग होती है उस तरीके से कटिंग आपको करनी है। ये देखिए इसको इस तरीके से ये काट लेंगे। चोली मैंने इसलिए काटी है कि इसके अंदर एक चीज़ है जिसके अंदर इसमें ना दो तीन बटन लगे हुए हैं। तो बटन का ये है कि अगर आपको मैं बताऊंगा कि बटन आपको किस तरीके से लगा सकते हैं, उसमें आप जैसे अब ये चोली कट गई है तो चोली में हम जो है उसमें बटन टेक भी लगा सकते हैं। ये देखिए इसको ऐसे बैक का मैं ये कटिंग कर लूँगा और मार्जिन मैं अपने हिसाब से रख ले रहा हूँ, आप अपने हिसाब से रख लें। ये देखिए मैंने इसमें ज़्यादा नहीं एक इंच का मार्जिन रखा है। इस तरीके से ये कट लगा देंगे। और इसका गला ब्रॉड जो है आठ इंच के करीब, उसमें थोड़ा ज़्यादा ही लग रहा है मुझे, तो ये डेढ़ इंच जो हम कटिंग करेंगे ये बस ये डेढ़ इंच ये हमारी बैक की है इस तरीके से। ये देखिए ये आठ इंच और ये डेढ़ इंच हम इस तरीके से देखिए इसको ये काट देंगे। और काटने के बाद में अब हम ये फ्रंट वाला हिस्सा जो है इसको हटा लेंगे और बैक वाला ये निकाल देंगे एक साइड से। अब ये देखिए ये हमारा फ्रंट का हिस्सा है, तो इसको इस तरीके से देखिए दस इंच कम से कम इसका गला मुझे उसमें नज़र आ रहा है कि दस इंच है, तो दस इंच का गला डीप रखूँगा मैं, और तो साढ़े दस इंच पे इस तरीके से निशान लगाऊंगा। और ये बी गला है, तो ये देखिए इसको मैं इस तरीके से सेफ पट्टी से ऐसे करके ये निशान लगाऊंगा। देखिए इसको देखिए एक पैर के मार्जिन से, क्योंकि इसमें हमने उसमें लगा हुई है जो फालिस पट्टी लगी है अंदर की साइड में, तो ये हमारा बैक फ्रंट गला भी कट गया, बी गला है उसमें। फिर इसको देखिए हम ये ये काट लेंगे हम, जो फ्रंट के वो है इस, ये हमारी फ्रंट और बैक दोनों कटिंग हो गए हैं। फ्रंट और बैक हमारी पूरी कटिंग हो गए हैं। अब ये देखिए हमें इसमें पचास इंच लंबाई रखनी है, तो पचास इंच लंबाई के लिए देखिए अब आपको किस तरीके से नापना है। आप देखिए इस तरीके से नापें, इसके जो नीचे का घेरा है जैसे ये साढ़े सोलह इंच है, ठीक है। अब साढ़े सोलह इंच आप इस तरीके से ऊपर निकाल देंगे, जैसे साढ़े सोलह इंच है, साढ़े सोलह इंच निकालने के बाद में आपका जो भी है उस हिसाब से आप ये निशान लगा लें कि ये कितना हमारा ये बच रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से देखिए आप ऐसे करके जैसे आपको पचास इंच लंबाई है तो इस तरीके से आप नाप लें। जैसे ये आ गया पचास इंच, ये नीचे का घेरा हो गया, तो ये आ गई आपकी, तो ये साढ़े बत्तीस इंच और एक इंच मार्जिन का, तो साढ़े तैंतीस इंच आप काटेंगे तो आपका पचास इंच लंबाई पूरी आ जाएगी। अगर साढ़े तीन इंच की कट, ये साढ़े तैंतीस इंच की सॉरी, ये काट लेंगे। और बाकी फोल्ड जो है वो अगर ज़्यादा आपको करना है तो उसमें आप साढ़े तैंतीस की जगह साढ़े चौंतीस भी कर लें, पैंतीस भी कर लें। तो इस तरीके से ये लंबाई नापने का, जैसे कि आपने निकालना है कि भाई किस तरीके से, या तो आप पहले ही लिख के रख लें कि आपकी जो चोली है वो साढ़े सोलह इंच की है, तो साढ़े सोलह में हमें कितने इंच की इसके नीचे का घेरा काटना है, तो हमारी ये पचास इंच हो जाएगी। क्योंकि इसमें कपड़ा मेरे पास कम है तो हो सकता है इसकी लंबाई में मैं एक दो इंच कम कर दूं। बाकी मैं इसलिए ये बता रहा हूँ क्योंकि इसकी लंबाई का जो हमारे पास नाप दिया गया है वो पचास इंच है। तो इस तरीके से देखिए आप काट लें कि ये जो कटिंग करी यहाँ से पचास इंच का ये निशान आपका ये लग गया, तो ये आ गया। बाकी डेढ़ इंच एक इंच का इसका मार्जिन हो गया और एक इंच का उसका, तो पैंतीस इंच काट देंगे, आराम से आपका आ जाएगा। पैंतीस और साढ़े सोलह आपका ये इक्यावन साढ़े इक्यावन इंच के करीब हो जाता है। तो ये देखिए साढ़े ये जो कपड़ा है इसमें से बचा हुआ, मैं इसमें देखिए किस तरीके से निकालूंगा। इसमें दो चीज़ें हैं, अगर आपको फ्रंट में चाक रखने हैं तो आप फ्रंट में चाक रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको फोल्ड करूँगा और फोल्ड करने के बाद में मैं इसमें फ्रंट में चाक नहीं कर रहा हूँ। ये देखिए इसको इस तरीके से। और सबसे आसान तरीका देखिए निशान लगाने का है कि आपको लंबाई पूरी करनी है, वो इस तरीके से लगाएं। जैसे अब आपने ये चोली कटिंग कर ली है, मेरे पास देखिए इतना लंबा काउंटर नहीं है, इसको इस तरीके से एक इंच हम चढ़ा लेंगे जो हमारा मार्जिन है किस तरीके से, और ऐसे करके देखिए हम यहाँ से इसको नापेंगे। जैसे ये ले लिया हमने, इस तरीके से देखिए, ये सिंपल तरीका है। आप इस तरीके से देखिए, अब ये पचास इंच आ गया तो यहाँ पे पचास इंच की लंबाई का निशान लगा दिया। अब इसमें आपको फोल्ड कितना करना है, डेढ़ इंच करना है, तो इस तरीके से ये दो इंच पे निशान लगा दिया तो ये आपका फोल्ड हो जाएगा। अब ये अगर पचास इंच का मैं निशान इस तरीके से देखिए लगा देता हूँ तो मेरे पास जो है ये सोलह इंच की बाजू नहीं बचेगी, ये चौदह इंच बच रही है। तो मैं पचास की जगह अड़तालीस या सैंतालीस इंच की इसकी लंबाई का निशान लगाऊंगा। पहले बाजू के लिए मैं निकाल लेता हूँ कपड़ा। ये देखिए इस तरीके से ये साढ़े सोलह इंच। अब इसके बाद में जो कपड़ा है, जो भी लंबाई है, मैं उसको इस तरीके से रख दूंगा। देखिए ये मैं इसके अंदर एक इंच का इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब ये देख लीजिए आप, ये साढ़े सत्रह इंच ही आ गया, तो ये हमारी पैंतालीस साढ़े पैंतालीस इंच तैयार आ जाएगी। ये हमारे पास में कपड़ा कम है, ये हम इसलिए लगा रहे हैं। अब देखिए इसके हिसाब से उन्होंने हिप का भी बताया है, तो हिप का इस पर कम से कम निशान लगेगा पच्चीस इंच पे इस साइज़ में, और पच्चीस इंच में इस तरीके से निशान लगेगा। उनकी बावन इंच हिप है, तो हिप के अंदर ज़्यादा लूजिंग आती तो है इसके अंदर, क्योंकि ये लूज ही होता है। तो ये बावन इंच के हिसाब से ये तेरह इंच हो गया चौथाई हिस्सा। अब इसमें एक इंच की और लूजिंग डाल देंगे तो ये सत्ताईस इंच मतलब चौवन इंच टोटल करेंगे तैयार। तो आपका ये कपड़ा जो होता है ये हल्का सा ढलकने वाला होता है। देखिए अब इसमें मार्जिन कम आ रहा है क्योंकि ये कपड़ा कम है इस चक्कर में। ये देखिए एक तो इसके अंदर ये हो गया हिप का निशान। अब उसमें क्या है, इस पीस में ये होता है कि थोड़ा चाक जो है ना ज़्यादा शॉर्ट होते हैं, यहाँ से नीचे से थोड़े छोटे होते हैं। तो इस तरीके से अगर ये कपड़ा होता आप हमारे पास में तो हम इस तरीके से इसके ये निशान लगा लेते हैं। देखिए इस तरीके से ये निशान लगा लेंगे यहाँ से, क्योंकि वो लूज आ जाएगा। हम अभी फ़िलहाल इसके चाक यहीं से खोलेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए इसको मैं इस तरीके से कटिंग कर लूँगा। ये काट के मैं आपको दिखा देता हूँ ये, और ये देखिए ये यहाँ से हमारा ये कट हो जाएगा और ये हमारे चाक आ जाएंगे। हमारे यहाँ पे मार्जिन कम है तो वो हम ले लेंगे। देखिए आप मार्जिन इसमें एक्स्ट्रा अलग रख लें क्योंकि मेरे पास कम है। अब नॉर्मल जैसे बाजू है, आपको अम्ब्रेला करनी है कैसी करनी है वो आप कर लें। मैं इसकी नॉर्मल बाजू काट के फिर आपको दिखा। ये देखिए दोस्तों ये मैंने पूरी कटिंग कर ली है। ये इसमें मैंने बाजू हल्की सी अम्ब्रेला कर दी है इस तरीके से। तो ये बाजू मैंने कटिंग कर ली है ये, और ये डेढ़ इंच चौड़ी मैंने ये और एक पट्टी ये काट ली है जो इसमें मुझे फाले से लगानी है गले के अंदर। ये डेढ़ इंच चौड़ी ये पट्टियाँ मैंने काट ली है इस तरीके से। देखिए ये ये मैंने आराम से इतनी काट ली है कि इसमें मैं ये फालिस पट्टी भी लगा दूंगा और यहाँ पे जो मुझे डोरी लगानी है वो भी लग जाएगी। और ये देखिए ये लास्टिक है, ये लास्टिक यहाँ पे लगेगी थोड़ी सी, ताकि हल्की सी इसको स्टार्ट करने के लिए कि यहाँ पे लगा देंगे और एक ये जगह यहाँ पे लगाएंगे, मतलब दो इंच जैसे मैंने ये देखिए ड्राइंग करा है। ये इस जगह पे भी लास्टिक है और इस जगह पे भी लास्टिक है। इससे क्या है, एक तो थोड़ी सी लुक भी आ जाएगी और थोड़ा सा ये है कि कमर अगर लूज रहती है तो वो लास्टिक कवर कर लेती है। वो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको जब बनाऊंगा तो मैं बता दूंगा। तो अब इसको सीखने के लिए चलिए चलते हैं मशीन पर। ये देखिए दोस्तों, इसको देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको फ्रंट को खोलेंगे और खोलने के बाद में ये हमें यहाँ पे इसको कट करना है। कट करने के बाद में देखिए यहाँ पे हमें बटन टेक लगाना है इस तरीके से।
बटन टेक लगाएं आप तो लगा सकते हैं, अगर बटन टेक नहीं भी लगाना है आपको तो भी ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि गला इसका बड़ा है, सर आराम से आ जाएगा। ये इसलिए है क्योंकि उसमें मुझे बटन नज़र आ रहे हैं, जो वो सैंपल देखा है मैंने, तो इसलिए मैं लगा रहा हूँ कि इसको इस तरीके से ये बटन लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसको काटेंगे, ये देखिए ऐसे करके ये बीच सेंटर से हम इसको इस तरीके से काट देंगे। अब ये काटने के बाद में देखिए एक चीज़ है कि जो लेडीज़ का जो वो होता है बटन टेक जो होती है वो उल्टी साइड में होती है। जैसे कि जेंट्स में जो लगाएंगे तो वो इस तरीके से इस पे जो है काज बनेंगे। अब लेडीज़ में जो है वो इस साइड में राइट हैंड में काज बनते हैं, जेंट्स में लेफ़्ट हैंड में बनते हैं और लेडीज़ में जो है राइट हैंड में बनते हैं। तो ये देखिए इसको इस तरीके से हम ये लगाएंगे यहाँ से इस तरीके से, और ये हाथ से इसको ऐसे करके सेट कर लेंगे। और इसका क्योंकि ये कांच पट्टी है तो इसका मार्जिन हम अंदर से ये काट देते हैं। ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे करके हम फोल्ड करेंगे, फोल्ड करके यहाँ पे ये देखिए ऐसे करके सिलाई लगा देंगे। ये देखिए ऐसे करके, तो ये इस तरीके से ये सिलाई लगा देंगे। अब ये देखिए जो बटन टेक है, बटन टेक को देखिए इस तरीके से लगाएंगे ऐसे करके, और इसको भी इस तरीके से देखिए हाथ से सेट कर लेंगे। और सेट करने के बाद में इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके देखिए यहाँ पे बिल्कुल इसके ऊपर ऐसे करके रखेंगे जहाँ पे ये पट्टी आ रही है, ये इस जगह पे, इधर नीचे नहीं यहाँ पे ऊपर, क्योंकि आप उल्टी तरफ से भी इस तरीके से सिलाई लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से आपको सिलाई ये नज़र आना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये बिल्कुल यहाँ पे हमने ऐसे लगा दी है सिलाई। अब ये देखिए जैसे ये बटन टेक और ये बन गया इस तरीके से। अब इसका करना क्या है, इसका हमें करना है सबसे पहले कंधी ज्वाइंट करनी है। तो कंधी ज्वाइंट करने के लिए देखिए इसकी बैक जो है ये बैक है, इसको हम इस तरीके से सीधी रखेंगे और जो ये फ्रंट है ये उल्टी रखेंगे इस तरीके से। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये देखिए ऐसे करके। अब ये गला हमारा, ये कंधी इस तरीके से ज्वाइंट हो गई। अब इसका जो गला जो है इसकी हम शेप दे देंगे, बिल्कुल जो पट्टी जो है नीचे तक जाएगी। देखिए इस तरीके से ऐसे करके थोड़ा नीचे तक ऐसे काट लेंगे। काटने के लिए तो आप सीधी भी काट सकते हैं, सीधी में कई बार ऐसा होता है यहाँ से पट्टी नज़र आने लगती है, ये बटन टेक जो होती है इस तरीके से काट देंगे तो ये नज़र नहीं आएगी। देखिए ये इस तरीके से हो जाएगा। अब हमें करना क्या है इसके अंदर, देखिए जो हमने पट्टी काटी थी वो और एप वाली जो पट्टी काटी है एक सवा इंच चौड़ी, ये डेढ़ इंच वाली, हाँ सॉरी, ये देखिए इस तरीके से इसको हम ज्वाइंट करके और ये पट्टी देखिए इस तरीके से रखेंगे, ऐसे करके उल्टी करके, ये पट्टी उल्टी करके इस तरीके से रखेंगे और ऐसे करके ये पूरी ये सिलाई लगाएंगे हम, ऐसे करके यहाँ से ये पूरी रखेंगे। ये देखिए पट्टी इस तरीके से, ये इधर से देखिए ऐसे करके ये पूरी गले की पट्टी ये इस तरीके से आ जाएगी। तो इस तरीके से ये मैं पट्टी को पूरी एक सिलाई लगाऊंगा कच्ची, जितना हमें मार्जिन लेना है अच्छी तरीके से, क्योंकि ज़्यादा मार्जिन ना लें, क्योंकि ज़्यादा मार्जिन लेंगे तो फिर गला आपका फलकने लगेगा। और इसको हल्का सा मामूली सा टाइट करके रखें, लूज भी ना रखें। तो इसको मैं जोड़ के और फिर ये पट्टी लगाने के बाद में मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मैंने इस तरीके से ये पट्टी इस तरीके से ज्वाइंट कर ली है और ज्वाइंट करने के बाद में ये पट्टी भी मैंने देखिए जो काटी थी इसके लिए, तो इसको मैंने इतना चौड़ा पलट लिया है, ये देखिए इस तरीके से। अब इसको करना क्या है, क्योंकि उस पीस में जो लगी है, जो हमारे पास में सैंपल आया है ना, वो ये जैसे गला है, गले के दो इंच ऊपर करीब लगी है। तो इस तरीके से जब हम ये पट्टी लगाएंगे, ये इसी के अंदर लगा देंगे, तो उससे क्या है कि ये जो इसका अगर कच्चा करके लगाएंगे ना तो वो थोड़ा सा धागा निकलता रहता है। तो इस तरीके से देखिए, अब जैसे जितना भी आपको लगाना है, दो इंच है तो इस तरीके से इसको नाप लें कि दो इंच का है। ये देखिए इस तरीके से जैसे दो इंच यहाँ रहा है तो इसको हम इस तरीके से रख देंगे देखिए। और ये रखने के बाद में देखिए ऐसे करके इसके अंदर पक्की लब हो जाएगी, ये कच्ची नहीं होगी। अब ये धागा भी आपका नहीं निकलेगा यहाँ से। तो ये देखिए इस तरीके से ये हल्की सी खींच के रखें और इसको हल्का सा लूज करके छोड़ें। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए अभी इसको भी इस तरीके से जैसे हमने ये इतना लगाया है, अब इसी तरीके से जैसे इसको नाप लेंगे। नापने के बाद में यहाँ पे दो इंच का जैसे यहाँ पे आएगी तो उस तरीके से इसको रख के ये पूरी सिलाई लगा के फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए इसको भी मैंने इस तरीके से ये ये पूरी लगा ली है। लगाने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से हम ऐसे करके फोल्ड करेंगे। ये जितनी भी चौड़ी आपको पट्टी लगानी है इस तरीके से देखिए ये लगा देंगे ऐसे एक सिलाई। इस सिलाई के लगाने से एक चीज़ होती है कि कपड़ा ना एकदम बराबर हो जाता है और थोड़ा सा जो कई बार सिलाई जब लगाते हैं तो ये चीज़ जो यहाँ से उठ जाती है ना, वो चीज़ उठेगी भी नहीं। देखिए इस तरीके से इसके किनार पे बिल्कुल सिलाई लगाएंगे, ये देखिए ऐसे इस तरीके से।
ये देखिए ऐसे करके, और जितनी भी चौड़ाई आपको इस पट्टी की बनानी है वो भी बन जाती है इस तरीके से। ये देखिए, तो ये देखिए इसी तरीके से ये पूरी ये सिलाई लगा के, और सिलाई लगाने के बाद में ये मार्जिन में इस तरीके से देखिए ये काट दूंगा बिल्कुल इसके बराबर से। इस तरीके से देखिए ये मार्जिन काट दिया जाए। ये काटने के बाद में और इसको हम इस तरीके से पलट के ये सिलाई लगा देंगे पूरी। और सिलाई लगाने के बाद में फिर हम हल्की सी प्रेस लगा लेंगे। प्रेस लगाने के बाद में आपको दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इस तरीके से ये सिलाई लगा के और प्रेस लगा लिए। प्रेस लगाने के बाद में देखिए ये गले से ऊपर दो इंच इस तरीके से ये पट्टी आ गई। अब ये पक्की लब हो गई यहाँ पे, तो इसमें से जो ये कचरा निकलता ना वो सारा अंदर ही हो गया। तो ये देखिए अब मैं इसको इस तरीके से एक कच्ची सिलाई ये लगाऊं यहाँ से, जैसे जो गला हमारा है इस तरीके से देखिए, ताकि गले की लुक इसमें आ जाए। इतनी देखिए ये सिलाई मैं लगा लूँगा, बाकी ये खुला छोड़ दूँगा, क्योंकि इसके अंदर जो है हमें अभी एक कपड़ा लगाना है जो हमें लास्टिक लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हम ये पहले इसकी अब साइड जोड़ेंगे। साइड जोड़ने के बाद में, क्योंकि ये जो साइड से जो जुड़ेगा उसका भी, तो वो बिल्कुल बराबर करके जोड़ना पड़ेगा आपको, ताकि जब पहले ये चीज़ जोड़ लेंगे हम नीचे वाली, उसके बाद में हम साइड जोड़ेंगे। साइड जोड़ने के बाद में हमें ये चीज़ खोल के एक निशान यहाँ पर लगाना है। देखिए इस तरीके से, जैसे ये हमारा जो है इस तरीके से जो देखिए ये छोटा बड़ा आ रहा है, इसको हम यहाँ पे ऐसे करके देखिए ये सिल लेंगे। अब ये यहाँ से तो हमने इतना कच्चा कर दिया ये, और यहाँ पे ये दोनों पल्ले इस तरीके से आपस में सिलाई लगा दी है, ये देखिए इस तरीके से। क्योंकि अब ये जो है हमें जो हमने इसका ये पल्ला काट रखा है इसको इस तरीके से इस पर रखेंगे, देखिए इस तरीके से, और इसको हम आधा इंच के मार्जिन से इसको इस तरीके से सिल लेंगे। आधा इंच मार्जिन चाहिए, आप उससे जितना आपने मार्जिन रखा है आप उस हिसाब से लगा लें। मैंने इसमें आधा इंच रखा है क्योंकि इसलिए क्योंकि इसके अंदर लास्टिक लगानी है हमें, तो आधा इंच रखेंगे और इंटरलॉक कर लेंगे तो वो हमारी जो लास्टिक है ये वाली आराम से इसके अंदर आ जाएगी। देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये इस तरीके से हमारी ये ये हमने पूरी ये जोड़ ली। अब जोड़ने के बाद में इसी तरीके से ये बैक की भी हम आधा इंच के हिसाब से जोड़ लेंगे इसको।
और जोड़ने के बाद में इंटरलॉक करके फिर आपको दिखा दें। ये देखिए, ये दोनों पल्ले मैंने जोड़ने के बाद में इस तरीके से ओवरलॉक कर लिया है। तो अगर आप देखिए, एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, जैसे ये इसमें मैं लगा रहा हूँ, ये मैंने इसके अंदर मार्जिन रख दिया है। अगर आपको लगाना है अलग से ही, तो क्योंकि ये जब साइड जोड़ लेते हैं ना तो यहाँ पे एक कट आ जाता है, तो कट में यहाँ पे लास्टिक का ज़रा थोड़ा दिक्कत हो जाती है। जो ये ऊपर वाली जो लास्टिक पे लगाऊंगा वो बिना कट के ही लगाऊंगा, तो वो मैं आपको दिखा दूंगा। देखिए इसको मैं ढाई इंच के गैप से इस तरीके से देखिए ये निशान लगाऊंगा, ये ढाई इंच, और इसको देखिए इस तरीके से हम इस सीधी फट्टी से जो है इसको ये निशान लगा देंगे। देखिए ये निशान लगाने के बाद में अब हमें इसकी साइड की जुड़ाई करनी है। साइड की जुड़ाई करनी है। जुड़ाई करने के बाद में देखिए इसको जैसे ये है, जब हम जुड़ाई कर लेंगे वो मैं आपको बता दूंगा, फिर भी मैं एक बार पहले ये बता देता हूँ। ये जो ऊपर वाला ये पल्ला है इसमें जो लगाइए, इसको मैं इस तरीके से देखिए एक सिलाई यहाँ पे लगा लूँगा इस कपड़े को ऐसे करके। ये जब कमर हम ये साइड जोड़ लेंगे तो एक ही बार में लगाएंगे। जो हमारी देखिए ये जो बटन टेक है यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए हमने इधर भी निशान लगा लिया है, तो यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से जब लगाना स्टार्ट करेंगे तो यहीं पर ला के रोकेंगे इसको एक साइड से। फिर दूसरी साइड में क्या करेंगे, इस तरीके से लास्टिक को इसके अंदर रखेंगे ऐसे करके, और ये सिलाई लगाते हुए हम फिर यहीं से ये पूरी लगा देंगे। तो ये दोनों इस तरीके से इसके अंदर लास्टिक चली जाएगी। वो किस तरीके से लगाऊंगा वो भी मैं आप मशीन पे ही बता दूंगा। मैं ये चीज़ समझा रहा था आपको कि अगर आप यहाँ पे ये लगाएंगे इस तरीके से तो ये यहाँ पे बंद हो जाएगा। और जब ये यहाँ पे बंद हो गया तो आप लास्टिक यहाँ पे किस तरीके से लगाएंगे। तो जब अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आप ये पट्टी जैसे लगा रहे हैं अलग एक्स्ट्रा, ये वाली भी एक्स्ट्रा लगा लें तो एकदम आसानी से लग जाएगा। मैं इसका यहाँ पे एक कट मार के वो कर दूंगा जुगाड़, मगर आप ये है कि इसको जब जैसे ये पट्टी लगाऊंगा मैं इसी तरीके से नीचे वाली भी लगा लें, दोनों सेम पट्टी लगाएं। अब ये किस तरीके से ये सिलाई लगा के मैं ये साइड लगा के और किस तरीके से ये लगाऊंगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसको देखिए साइड को किस तरीके से लगाएंगे। मैंने एक साइड तो ये लगा ली है, दूसरी साइड में आपको दिखाना चाहता हूँ ये किस तरीके से लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें सिलाई अगर ये पूरी लगा देंगे तो यहाँ से लास्टिक अंदर नहीं जाएगी। तो इसको किस तरीके से लगाएंगे वो चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ। ये देखिए इसको इस तरीके से, जैसे हमने यहाँ से जितना मार्जिन रखा है उस हिसाब से हम ये सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद में देखिए ये जॉइंट जो है इसके, इन दोनों को बिल्कुल बराबर इस तरीके से रखेंगे कि ये थोड़ा सा ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। और इसको इस तरीके से देखिए ऐसे करके, और जहाँ तक ये सिलाई है देखिए यहाँ पे लाके इसको इस तरीके से पक्का कर लेंगे ऐसे करके। अब ये पक्का करने के बाद में इसको मशीन को देखिए इस तरीके से उठा के और ये मार्जिन जो है दोनों मार्जिन इस तरीके से नीचे कर देंगे। और फिर ये सिलाई के यहाँ से ही इसको हम इस तरीके से जैसे सिलाई लगा लेंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि अनारकली वगैरह बनाते हैं उसमें जो अस्तर पे सिलाई लगाते हैं उसी तरीके से इसकी सिलाई लगानी है। तो ये देखिए इस तरीके से ये ये सिलाई लगाने के बाद में देखिए ये सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। अब ये हमारी जो है, ये देखिए ये दोनों चीज़ें फ्री हैं इस तरीके से। जब हम इसको इस तरीके से लास्टिक लेके आएंगे तो इस पल्ले को जब ऐसे करके रखेंगे, देखिए ऐसे करके, तो यहाँ से हमारी लास्टिक यहाँ पे चली जाएगी इस तरीके से। इसके अंदर ये एक में इस तरीके से देखिए जैसे ये हो गया, तो एक में इस तरीके से ये कट मार देंगे। बस ये वाला पल्ला कट लगा दिया तो ये वाला ऊपर आ जाएगा इस तरीके से, इसके ऊपर ये वाला चला जाएगा ऐसे करके। तो जब इसके अंदर लास्टिक डालेंगे तो ये लास्टिक आराम से चली जाएगी और यहीं पर छुप जाएगी लास्टिक। और अगर इसको आप ऐसे करके सिल देंगे तो आपको लास्टिक यहाँ पे काटना पड़ेगी। अब ये देखिए जैसे ये मैंने ये सिलाई लगा दी यहाँ पे पक्की करके इस तरीके से, ये सिलाई तो यहाँ पे पक्की हो गई। अब ये लास्टिक हमारी आराम से लग जाएगी। अब ये देखिए लास्टिक जो दूसरी वाली पहले ऊपर की जो लगाएंगे हम, इसको देखिए सबसे पहले जो हमने ये कच्चा लगाया था इसको इसको हम खोल लेते हैं। देखिए अब हमें करना क्या है कि यहाँ से इस तरीके से लास्टिक लगाना स्टार्ट करेंगे। लास्टिक के लिए हमें पहले सबसे पहले करना क्या है कि कपड़ा जो हमने ये ले रखा है इसको देखिए इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से देखिए, और यहाँ पे पक्का कर देंगे। आगे कपड़ा थोड़ा छोड़ देंगे, वो बाद में फोल्ड करेंगे जब वहाँ पे पक्की लग करेंगे तो। ये देखिए इस तरीके से जो हमने निशान लगाया है उस निशान पे देखिए इसको इस तरीके से। अब ये देखिए जैसे ये वाली हम ये पट्टी लगा रहे हैं ऐसे करके, तो ये पट्टी हमारी पूरी यहाँ पे ये जो साइड की सिलाई है इसके ऊपर से जा रही है, तो इसमें लास्टिक आप डालेंगे तो आराम से वो घूम जाएगी। यहाँ पे ये पंगा पड़ जाता है। अगर इसमें भी जैसे ये लगा ली, ऐसे ही आपको पूरी सिलाई लगाने के बाद में एक पट्टी आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं, तो वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। और आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं जो तरीका ये मैंने बताया है। ये नहीं है कि नहीं लग सकती, ऐसे करके लग सकती है, मगर ये कि वो ज़्यादा ईजी है और अच्छी तरीके से वो पूरी घूम जाती है। देखिए इस तरीके से ये ये देखिए ऐसे करके, और इसका मार्जिन जो है वो बैक में इस तरीके से कर दें ऐसे करके। अब ये देखिए इस जगह पे जब वहाँ पे जहाँ पे हमने ये सिलाई लगाई है यहीं से हम लास्टिक को लगाएंगे तो देखिए इस तरीके से इसको यहाँ तक लेके आएंगे और उसके बाद में हम आधा इंच मार्जिन करीब कपड़े का लेंगे और इसको काट देंगे। अब ये काटने के बाद में देखिए ये लास्टिक भी है और इसको हम इस तरीके से देखिए ऐसे करके नखून से वो करके और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे यहाँ से। अब फोल्ड करने के बाद में देखिए ये लास्टिक है, इस लास्टिक को इस तरीके से हल्की सी निकाल के बाहर को, ताकि जब हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे उससे वो मजबूत हो जाए। इस तरीके से देखिए ये आ जाएगी। और ये आने के बाद में देखिए इसको लास्टिक को हम इस तरीके से निकाल देंगे और निकालने के बाद में हमें जितनी भी चौड़ी पट्टी ये करनी है हम इस पट्टी को देखिए इस तरीके से कर लेंगे और यहाँ पे एक सिलाई इस तरीके से लगा देंगे, हम पक्की कर देंगे। ये हमारी इलास्टिक यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल यहाँ पे रुक गई है इस तरीके से। तो अब इसको देखिए हम ऐसे करके ये वाली जो सिलाई है इसको हम इस तरीके से देखिए ऐसे करके फोल्ड करेंगे, क्योंकि ये फोल्ड करते हैं ना तो थोड़ी सी इलास्टिक होती है तो थोड़ा आराम से फोल्ड करना पड़ेगी। ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, या तो आप इसको पहले से ही सिलाई लगा के फोल्ड कर लें तो भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस तरीके से देखिए इसको लास्टिक को अंदर करेंगे। ये ये ध्यान रखें लास्टिक का कि लास्टिक पे सिलाई नहीं चढ़ना चाहिए। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए। तो ये देखिए ये इस तरीके से ये मैं पूरी सिलाई लगा लूँगा। पूरी सिलाई लगाने के बाद में मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने लास्टिक इस तरीके से देखिए ये लगा दी है, ये ऊपर वाली जो मैंने दिखाया था, ये देखिए इस तरीके से ये, और इसमें देखिए मैंने ये एक सिलाई लगा ली है। तो इस तरीके से दोनों लास्टिक आप लगा सकते हो, वो तरीका भी मैं ये बता दूं। देखिए इस तरीके से मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली है यहाँ पे। अब इसको देखिए किस तरीके से मैं लगाऊंगा। जैसे ये देखिए ये सुई है आपके पास में ले लें या कुछ भी ले सकते हैं आप। तो इसको जैसे ये लास्टिक है इसको इस तरीके से हम इसमें ऐसे कर लेंगे, जैसे लुप्पी पलटते हैं, लुप्पी पलटने वाली सुई से ले लें इसको इस तरीके से डाल के। ये देखिए ये लास्टिक में गोल वाली डालना, ये चौड़ी वाली लास्टिक है। तो देखिए इसको इस तरीके से जो हमने ये सिलाइयाँ लगाई हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे ये गैप छोड़ रखा है हमने साइड में, तो इसको इस तरीके से डालेंगे यहाँ से। ये देखिए ऐसे करके, जैसे नाड़े को डालते हैं उस तरीके से ये देखिए इसको डालेंगे ऐसे करके। ये बहुत आसान है। तो इस तरीके से अगर आप डालेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि लास्टिक जब साथ में डालते हैं और सिलाई लगाते हैं ना तो कई बार ऐसा हो जाता है कि बार बार लास्टिक जो है वो सिलाई में फंस जाती है, तो उसमें धागा टूट जाता है। तो ये देखिए ये इस तरीके से ये मैं ये पूरी लास्टिक इसी तरीके से डाल के और यहाँ पे जितनी भी आपको फिटिंग करनी है उसी तरीके से यहाँ पे आप पक्का कर देंगे। देखिए जैसे ये मैंने डाली है और ये डालने के बाद में इसी तरीके से मैं ये पूरी लास्टिक डाल लूँगा और डालने के बाद में यहाँ पक्का करके और इसकी बाजू चढ़ा के और घेरा फोल्ड करके आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ड्रेस बन के रेडी हो चुकी है। और चाचा कुछ बताना है तो बता दो। ये रिक्वेस्ट थी कनाडा से, ये मेरे पास से सीखने भी आए थे मेरी बुटीक पे पर्सनली, और उनको ये मतलब ये किसी की ड्रेस आई थी तो उन्होंने नाप दिया था, तो उस नाप से मैंने चाचा से ही ड्रेस बनवा दी है। तो आप देख सकते हैं बहुत बेहतरीन अंदाज में चाचा ने ये सिखाया है आपको। घुमा के भी दिखा सकते हो इसमें, दिखा दो।
हाँ घुमा के दिखा सकते हैं।
तो ये इस तरीके की लुक है जो कि कनाडा में उनका ऑर्डर आया था, तो उन्हीं के नाप से जो है हमने ये बना के दिखा दी है। इसमें लंबाई भी वही बनाई है, सेम नाप जो बताया था।
लंबाई छोटी कर दी है, वो मैंने बता दी है वीडियो में कि उसका हाँ
अच्छा, वीडियो में बता दिए। तो इस तरीके के देखिए चाचा ड्रेसेस बनाते हैं और आपको बखूबी मालूम है कि चाचा का चैनल है जारा बुटीक, आप उस चैनल को सब्सक्राइब करें और उसी तरीके बेल आइकन जो आएगा सिर्फ उसे प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और इसी तरीके की ड्रेसेस पे चाचा कह रहे हैं कम से कम डेढ़ सौ वीडियो में लेके आने वाला। आप देखिए कितनी प्यारी लग रही है। मतलब आप इस तरीके की ड्रेसेस अगर आप मार्केट में लेने जाते हो तो तकरीबन आपको ये आठ सौ हज़ार रुपये की, और अगर किसी ऑनलाइन शॉपिंग से करते हो तो पंद्रह सौ रुपये तक की आपको ये मिलती ईजी। लेकिन यहाँ पे आपको चाचा ने इस तरीके से समझाई है जिससे आप बहुत आराम से अपने घर पे इसको बना सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अब चाचा कुछ बताएंगे वो सुन लीजिए आप।
ये देखिए, जैसे ये मैंने यहाँ पे पिन लगा रखी है, तो यहाँ पे हम काज बटन करवा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये काज बटन, और ये मैंने लुप्पी लगा दी है जैसे उसमें लगी है, तो ये यहाँ से बन जाएगी। ये दो इंच ऊपर मैंने लगाई है, यहाँ पे काज बटन कर लेंगे तो ये इस तरीके से बटन लगा देंगे, यहाँ पे तीन काज हो जाएंगे। और इसको भी इस तरीके से देखिए, ये गला जितना डीप है ना, क्योंकि साइज़ के हिसाब से जो उन्होंने साइज़ दिया था वो साइज़ के हिसाब से ये गला फिर भी थोड़ा डीप कम लग रहा है, मैंने दस इंच रखा है। तो इसको देखिए इस तरीके से ये मैं फिर भी
एक चीज़ और हो सकती है इधर चाचा, जैसे कि इस जगह को हम सिलाई से बंद कर लें और ऊपर से फैंसी बटन लगा लें, ये भी हो सकता है, गला तो आ ही जाएगा ना।
हाँ बंद बंद हो जाएगी, जैसे कि उन्होंने जो हमारे पास सैंपल भेजा है उसके हाँ उसके हिसाब से।
आपकी चॉइस है, वो तो उन्होंने जो भेजा, हाँ जो उन्होंने भेजा था उस हिसाब से चाचा ने बना दिया।
और ये देखिए हमने इसको इस डम्मी के हिसाब से लास्टिक को थोड़ा टाइट करा है, उसमें लास्टिक इतनी टाइट नहीं है, तो इसका साइज़ जो हमने बनाया है, साइज़ तो वही बनाया है, मगर इसके अंदर थोड़ा मार्जिन हमने कम कर दिया है, जितना हमारे पास कपड़ा था उसी तरीके से।
हम्म।
देखिए इस तरीके से मैंने ये बनाई है। अगर इसमें कुछ वैसे थोड़ा बहुत रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो उसमें आपको जवाब दे दिया जाएगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.